नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बाल विकास एवं शिक्षाशास्त्र का टॉपिक है बाल विकास के सिद्धांत। तो चलिए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज का इस वीडियो का पहला प्रश्न है, संकल्पनाओं की व्यवस्थित प्रस्तुति विकास के निम्नलिखित किन सिद्धांतों के साथ संबंधित हो सकती है? ऑप्शन ए, बी, सी या ऑप्शन डी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी विकास सापेक्ष रूप से क्रमिक होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। ठीक है, इसके बाद दूसरा प्रश्न है यहाँ पर, निचली कक्षा में शिक्षण की खेल पद्धति मूल रूप से आधारित है। निचली कक्षा में शिक्षण की खेल पद्धति मूल रूप से आधारित है। दोस्तों यह इसका right answer option number C, यानी कि यह विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित है। ठीक है, विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित है। इसके बाद अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के आधारभूत सिद्धांतों में निम्नलिखित में से कौन सा भाग सम्मिलित नहीं है? कौन सा भाग सम्मिलित नहीं है? तो दोस्तों यह इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों यह अच्छी बाह्य परीक्षाओं का आयोजन कराना संभव नहीं था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। इसके बाद अगला प्रश्न है, सामान्य परिपक्ववान से पहले प्रत्यक्ष कराया कराया प्राय है। सामान्य परिपक्ववान से पहले प्रतिशिक्ष कराया प्राय। दोस्तों यह इसका ऑप्शन रहेगा ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा, यानी कि लाभकारी या हानिकारक यह बात पर निर्भर करता है कि प्रशिक्षण में किस प्रकार की विधि का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न है, बच्चे की विकास के स्तर सिद्धांत के अनुसार निम्न में से सत्य कथन कौन सा है? ऑप्शन ए है विकास सिर से पैर की ओर होता है। ऑप्शन बी है विकास पैर से सिर की ओर होता है। ऑप्शन सी है विकास मध्य भाग से परिधि की ओर होता है। ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी विकास सिर से पैर की ओर होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर।
अगला प्रश्न है, किशोरावस्था के दौरान आत्मकेंद्रित संज्ञाओं संख्या का विकास इस विश्वास के साथ है, विश्वास के साथ कि वह अन्य लोगों के ध्यान केंद्र में कहलाता है। ऑप्शन ए है अस्मिता निर्माण, ऑप्शन बी अस्मिता संकट, ऑप्शन सी किशोर आत्म केंद्रितता, ऑप्शन डी है भूमि भूमिका भ्रांति। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि भूमिका भ्रांति, ठीक है, भ्रांति, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से मानव विकास के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? निम्नलिखित कथनों में से मानव विकास के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दोस्तों यह सामान्य से विशिष्ट की ओर यह इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, कोई बच्चा किस अवस्था में पर्यावरण से प्रभावित होने लगता है? कोई बच्चा किस अवस्था में पर्यावरण से प्रभावित होने लगता है? दोस्तों इसका आंसर है दोस्तों यह बाल्य अवस्था से ही प्रभावित होने लगता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने सामाजिक अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन किया किया था? ठीक है, किसने सामाजिक अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादित किया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बंदुरा और वाल्ट्स ने यह सामाजिक अधिगम का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत बाल विकास में वातावरण संबंधी कारकों को महत्व देता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी दोस्तों यह सामाजिक अधिगम सिद्धांतों को महत्व देता है। क्या? सामाजिक अधिगम सिद्धांतों पर महत्व देता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। तो दोस्तों यह वीडियो इसी के साथ यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।